हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है drone school में। हम लोग 50 मॉडल पेपर्स की सीरीज कवर कर रहे हैं। जिन बच्चों को नहीं पता है जल्दी से बता देता हूं, उसके बाद से हम लोग आगे बढ़ते हैं। 50 मॉडल पेपर की सीरीज कंप्लीट कर रहे हैं। देखो drone school के ऐप पे ये मॉडल पेपर अवेलेबल है। 50 मॉडल पेपर्स की पूरी सीरीज है। drone school का ऐप इंस्टॉल कर लेना, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। देख लो यहाँ से कुछ ऐसा ऐप दिखेगा ये, और इस तरह का ये आपको इंटरफेस देखने को मिलने वाला है। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो ये है ये है H one M P eight. H one का क्या मतलब हुआ कि हिंदी का सीरीज वन, एम पी एट का मतलब हुआ कि मॉडल पेपर एट। इसी तरह से इंग्लिश का भी अवेलेबल है। देखो ये रहा, ये इंग्लिश का मॉडल पेपर आपके स्क्रीन के सामने ये देख सकते हो, ये है इंग्लिश का मॉडल पेपर। तो ये मॉडल पेपर्स आप सॉल्व कर सकते हो, ऐप के अंदर जाकर के पीडीएफ मिल जाएगी पूरी की पूरी पचास मॉडल पेपर्स की पीडीएफ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अभी हिंदी वाला सॉल्व करेंगे अपन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है उन्हीं को मैं सॉल्व कराते हुए चलेंगे और सारे क्वेश्चन नहीं सॉल्व कराऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस, इस मॉडल पेपर में, सिर्फ उन्हीं को सॉल्व करते हुए चलेंगे, बहुत जल्दी से कवर करने वाले हैं। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। देखो क्वेश्चन पहला, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको मैंने इस तरह से मार्क कर रखा है। देखो तो ये first question, this is important question. देखो ए बी सी डी, ये कौन सा वाला पार्ट है आपको पता है ना कि अगर आप प्रैक्टिस कर रहे होगे, नवोदय विद्यालय की तैयारी ऑलरेडी आपने स्टार्ट करी दी होगी, जाहिर सी बात है वीडियो देख रहे हो तो, तो प्रैक्टिस कर रहे होगे तो आपको पता होगा कि ये भिन्न आकृति वाला पार्ट है जहां पे हमें चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन जो कि सबसे अलग है उसी को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो अब इसमें देखो अगर तुम ध्यान दो तो H M and K these all are constants. Constant मतलब समझते हो, जैसे हमें पता है कि ए ई आई ओ यू ये पांच क्या हैं, ये पांच बच्चे स्वर हैं, है कि नहीं, ये पांच स्वर हैं और बाकी सारे व्यंजन हैं, बाकी सारे व्यंजन हैं, ये पांच स्वर हैं। तो पांच स्वर हैं, बाकी सारे व्यंजन हैं, तो इनमें से सभी ये व्यंजन है, कॉन्सोनेंट्स है इंग्लिश के, और ये जो स्वर है यानी ए सबसे अलग हुआ। सिमिलरली अगर सेकंड क्वेश्चन में देखो तुम, तो सेकंड क्वेश्चन में बताओ तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताना जरूर, क्योंकि देखो ये आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है जब आप वीडियो देखते हैं यूट्यूब पे, ताकि आपकी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो। मैं एक एक दिल बच्चों को जरूर दूंगा जो सारे के सारे आंसर बताएंगे, जो भी बच्चे। चलो सेकंड क्वेश्चन देखो, यहाँ पे बी सी एंड डी, ये जो तीनों व्हीकल्स हैं ना, इनको चलाने के लिए किसी न किसी ईंधन की आवश्यकता पड़ती है, किसी न किसी फ्यूल की आवश्यकता पड़ती है। अब ये चाहे डीजल से चलें, चाहे पेट्रोल से चलें, कोई भी चीज़ से चले, लेकिन किसी न किसी एक एनर्जी वाली चीज़ की सब्सटेंस की ज़रूरत होती है, है कि नहीं। और जो ए है वो साइकिल है, बाइसिकल है, हम पैरों से कट कर कर चलाते हुए चले जाते हैं, इसमें कोई डीजल पेट्रोल फ्यूल नहीं लगता है, तो ऑप्शन ए सबसे डिफरेंट होगा। तो इस तरह से हमने दो क्वेश्चन कर लिए। Let's move to the question number three, मतलब तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये देखो, ये मैंने मार्क कर रखा हुआ है तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये है आपका कौन सा वाला है, ये है आपका पैटर्न वाला। पैटर्न कंप्लीट करना है। जैसे देखो इसमें अगर मैं बारहवें की बात करूं तो यहाँ पे कुछ ऐसा कर दोगे तो पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। तो गुरुजी अब ये तो यहाँ पे पैटर्न बन रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या पैटर्न बन रहा है ध्यान से समझना। टू थ्री फाइव एंड सेवन, क्या पैटर्न बन रहा है, कुछ आया दिमाग में, आया कुछ समझ में आया? टू थ्री फाइव एंड सेवन, ये कौन से नंबर से बेटा बताओ तो, ये है प्राइम नंबर्स। अच्छा देखो, जो बच्चे अगर इंग्लिश मीडियम वाले हैं इस वीडियो को देख रहे हो अगर तुम, तो इसको कंटिन्यू कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि हिंदी मीडियम वाले ही बच्चे सिर्फ दे सकते हैं, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि मैथ्स में जो मैं बताऊंगा बहुत अच्छे से बाइलिंगुअल तरीके से बताऊंगा तो समझ में आएगा। और अभी कभी वीडियो को लाइक कर दो। चलो स्टार्ट करते हैं।
आ, तो ये two three five and seven, तो फाइव होगा हमारा सही आंसर ऑप्शन ए, क्योंकि ये प्राइम नंबर्स की सीरीज है, अभाज्य संख्याओं की सीरीज है, है कि नहीं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो भाग चार में मैंने बहुत सारे क्वेश्चन मार्क कर रखे हैं, क्या फोर्थ क्वेश्चन, फोर्टीन क्वेश्चन। देखो यहाँ पे सबसे पहले हमने एक स्क्वायर बनाया, ठीक है, उसके ऊपर एक डंडी, फिर नीचे दो डंडी, फिर ऊपर डंडी जाएगी और कितनी डंडियां हो जाएंगी, तीन डंडी मेरे बच्चे हो जाएंगी। मेरे प्यारे बच्चों ये ऑप्शन हो जाएगा सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो क्या है ये क्वेश्चन हुआ, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, तो चार का स्क्वायर सोलह है ना। चलो सोलह हो गया भाई। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं कि क्या और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बने रहना मेरे साथ, पूरी वीडियो देख लेना। देखो ये तुम्हारे एग्जाम में बहुत काम आने वाली है, बिलीव मी, क्योंकि मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें करा रहा हूं तो तुम्हारा टाइम तो बिल्कुल वेस्ट नहीं जाने वाला। अब देखो ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है, इसी को, इस ट्रायंगल को हमने क्या किया ना, हमने इस ट्रायंगल को मोल्ड करके एक प्यारा सा ट्रायंगल बना दिया जो कि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, समबाहु त्रिभुज है, ठीक है। तो इसमें मतलब इससे इसको एक अपग्रेड कर दिया हमने, तो इसको जब अपग्रेड करेंगे तो क्या मैं कह सकता हूं कि स्क्वायर बन जाएगा। बिल्कुल बात सही है, डी ऑप्शन सही है। तो बच्चे इसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं, कभी-कभी लगता है कि भाई इसमें क्या करना चाहिए, मुझे आया समझ में ना आए, तो इसलिए मैंने ये सोचा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बता दूं तुम्हें। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो next question, next question, question number, question number ये रहा ट्वेंटी सिक्स। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन मिरर इमेज वाले क्वेश्चन में मैं हमेशा तुम्हें ट्रिक वगैरह बताते हुए चलता हूँ, तो मैंने सोचा इसमें भी छो-, छोटी सी ट्रिक एक आपको बता दूं कि कैसे मिरर इमेज को वास्तव में ट्रेस आउट हम लोग करते हैं। क्योंकि देखो अब ये नीचे मिरर लगा हुआ है, सबसे पहले तो नीचे यहाँ पे है ना, यहाँ पे नीचे मिरर लगा हुआ है। अब अगर नीचे मिरर है बच्चों, अगर ये नीचे मिरर है तो इमेज भी नीचे की तरफ ही बनेगा, है ना। चलो तो इमेज नीचे की तरफ बनेगा। अब अगर आप फूल पत्ते से ट्रेस करते बैठ जाओगे तो टाइम लग जाएगा। और एक टेक्निक मैं बता रहा हूं आपको, समझो ये इस तरह से लाइन खींच लो, तो ये लाइन इधर की तरफ ऐसे जा रही है तो लाइन इधर की तरफ आएगी, यानी कि, यानी कि फूल नीचे की तरफ होगा और ये टेल इसका इधर की तरफ होगा। ऑप्शन सिर्फ डी ऑप्शन सही है, है कि नहीं? तो इस तरह से ये ऑप्शन सही हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये रहा thirty first question and this is this, this is also important question. अच्छा, इसके बाद एक बहुत अच्छी चीज बताने वाला हूं, समझना ध्यान से, रुकना, वीडियो को पूरी देखना। देखो यहाँ पे सबसे पहले हमने यहाँ से फोल्ड किया, ठीक है, फोल्डिंग वाला पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग है, तो यहाँ से सबसे पहले हमने फोल्ड किया, उसके बाद फिर यहाँ से फोल्ड किया। अब एक छोटा सा कट हमने यहाँ पे ऐसे लगा दिया, एक छोटा सा कट। वो कट जब इसको हम लोग फोल्ड करके वापस से इधर लेके आएंगे तो वो कट यहाँ आ जाएगा, बोलो जी बच्चे, है ना, आ जाएगा। और जब फिर से यहाँ से हम लोग वापस से फो-, अनफोल्ड करेंगे तो वो कट यहाँ भी आ जाएगा, यानी कि नीचे नीचे दो जगह पे कट आ जाएंगे। क्लियर है बात? ठीक है जी, नो-, नीचे दो जगह पे आ जाएंगे। ऑप्शन बी अपना सही होगा, सी नहीं होगा, कंफ्यूज नहीं होना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, सी नहीं होगा। चलो तो इस तरह से हमने छह सात क्वेश्चन किए रीजनिंग के। अब मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स की तरफ बढ़ते हैं।
लेकिन उससे पहले एक बहुत अच्छी चीज़ मैं तुम्हें बता रहा हूँ। देखो आजकल के आजकल के ज़माने की जो स्किल्स है ना, मेंटल एबिलिटी, वर्बल एबिलिटी, ये सब रिक्वायरमेंट इन सब की ज़्यादा है। मतलब हर एक कॉम्पिटिशन एग्जाम में लोग इसको लेके आ रहे हैं। तो कोई भी कॉम्पिटिशन का एग्जाम दो, चाहे कहीं भी, आपको मेंटल एबिलिटी की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती है। नवोदय में ही देख लो कितने मेंटल एबिलिटी, कुल मिला के 40 क्वेश्चन आते हैं मेंटल एबिलिटी के, उसके बाद से 20 मैथ्स 20 हिंदी, ठीक है। तो यही एक कॉन्सेप्ट Unacademy लेके आ रहा है ट्वेंटिएथ ऑफ इसी 20 तारीख को, 20 तारीख को Unacademy Emerge करके एक टेस्ट ऑर्गेनाइज होने वाला है, Unacademy Emerge करके। इसमें क्या आएगा, मेंटल एबिलिटी, वर्बल एबिलिटी, और खास बात यह है कि आपको कुछ खास तैयारी करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। क्या है Unacademy Emerge, देख लो जरा। ये है 30 क्वेश्चन का एप्टीट्यूड टेस्ट है, एक 30 क्वेश्चंस का ये एक एप्टीट्यूड टेस्ट है जिसमें 30 क्वेश्चन होंगे, कुल मिलाकर के 60 मिनट का समय आपको दिया जाएगा। कोई भी प्रिपरेशन की आवश्यकता नहीं है। आप drone school का ही ये देख रहे हो ना, चैनल देख रहे हो, तो इसमें बहुत सारी प्रिपरेशन तो हम ऐसे ही करा देते हैं अगर हो भी आवश्यकता तो, क्योंकि मेंटल एबिलिटी वाला सेक्शन यहीं से सॉल्व कर लोगे। तो यहाँ पे कोई भी प्रिपरेशन की अलग से जरूरत नहीं है तुम्हें। और प्राइजेस खूब सारे रखे गए हैं। देखो यहाँ पे 5 करोड़ के पूल प्राइज में से आपको MacBook वगैरह आपको मिलेगा, MacBook, आईफोन वगैरह, तो एक्साइटिंग भी है। और इसके साथ साथ एक और जानकारी आप जान लो कि ये सिक्स से ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए है, सिक्स से ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए है। अभी एनरोल कर लो आप, ताकि आप ये टेस्ट दे पाओ। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई इसमें आपका टेस्ट कोई कॉस्ट तो लगना नहीं है। तो कम से कम आपको ये पता चलेगा कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो, एक कंपटीशन की भावना आपके अंदर आएगी, है ना। तो इसमें एनरोल कर लो ऐप के अंदर, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसमें जाकर के एनरोल कर लेना आप ऐप इसके अंदर टेस्ट के लिए। आप ये कोड यूज कर सकते हो, रेफरल कोड DRON करके, द्रोण रेफरल कोड का यूज कर सकते हो आप जब भी एनरोल करो इसके अंदर, ठीक है। तो चलो ये तो मैंने बताया Unacademy के इस टेस्ट के बारे में। ध्यान रखना, मार्क द डेट, 20 तारीख को ये होने वाला है, ट्वेंटिएथ ऑफ जून को, तो 20 तारीख को होने वाला है, तो ध्यान रखना इस चीज को। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर के अटेम्प्ट करो। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और मैथमेटिक्स वाला स्टार्ट करते हैं। देखो मैथमेटिक्स का सेक्शन स्टार्ट करते हैं। ये रहा forty second question, this is the first important question of mathematics. चलो, दो संख्याओं का योग 125 है, यदि एक संख्या दूसरी से 15 बड़ी है तो दोनों संख्याओं का अंतर बताइए। अब जरा समझना, इसमें समझने वाली बात यह है बच्चे कि कह रहा है कि दो संख्याओं का एक योग जो है 125 है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। मान लो एक संख्या ए है एक बी है, दोनों का योग मिलाकर के 125 है, लेकिन फिर अगले स्टेप में आपसे बोल रहा है कि एक संख्या दूसरी संख्या से 15 बड़ी है, दोनों का अंतर बताएं। भाई साहब ये समझना ध्यान से, 15 मान लो कि सपोज करो एक संख्या 30 है तो दूसरी क्या होगी, 15 बड़ी है, मतलब दूसरी संख्या क्या मैं कह सकता हूं 45 होगी, 30 से 15 ज्यादा है कि नहीं। तो देखो क्वेश्चन में ही आंसर छिपा हुआ है। कैसे क्वेश्चन में आंसर छिपा हुआ है? क्योंकि दूसरी संख्या 15 बड़ी है, यानी कि 15 का ही तो अंतर है भैया, 30 से ये 45 हुआ तो 15 ही तो बड़ा है, तो अंतर कितना है, 15 का ही अंतर है, है ना। तो क्वेश्चन में ही आंसर छिपा हुआ है। थोड़ा सा घुमाने वाला क्वेश्चन था, बच्चों को कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पे, and this is the second important question of mathematics section. देखो तीन व्यक्तियों ने एक दशमलव छह, पाँच दशमलव छह, चार रुपए में के कुछ संतरे खरीदे तो एक संतरे का अधिकतम मूल्य क्या हो सकता है? देखो क्या कहता है कि थ्री पर्सन तीन व्यक्ति थे, एक ने वन पॉइंट सिक्स रुपीज में कुछ संतरे खरीदे, हमें नहीं पता उसने चार खरीदे, पांच खरीदे, दस खरीदे, हमें नहीं पता बच्चे। तो इसने एक दशमलव छह रुपए में खरीदे, दूसरे ने पांच दशमलव छह रुपए में खरीदे और तीसरे ने चार रुपए में खरीदे, है ना, तीसरे ने चार रुपए में खरीदे। अब हो क्या रहा है, हमें हमें ये जानना है कि अधिकतम मूल्य क्या हो सकता है ताकि ये फिट बैठ जाए डेटा। तो हमें पता है कि गुरुजी ने बताया था कि जब भी अधिकतम की बात करें तो आपको क्या करना है, एचसीएफ निकालना है। क्या करना है, एचसीएफ निकालना है, है कि नहीं? तो एचसीएफ निकाल लो। अब एचसीएफ निकालोगे कि इसका एचसीएफ मतलब मौसा निकालना है। अब ध्यान से समझना बच्चे, अगर तुम्हें मौसा निकालना है तो सबसे पहले इनको पैसे में बदल लो। एक द, एक दशमलव छह रुपए का मतलब एक सौ साठ पैसे हो गया, हुआ कि नहीं? हमने सौ से गुना कर दिया। और, और इसका देखो पाँच सौ साठ पैसे हो गया इसका, और इसका क्या हो गया, चालीस पैसे हो गया, चार सौ पैसे क्या नहीं, ये चार, चार रुपए में खरीदा था क्या? चलो ठीक है, तो चार, चार सौ पैसे हो गया इसका। सौ से हम गुणा कर रहे हैं, रुपए को पैसे में बदल रहे हैं। एक रुपए में हम सभी जानते हैं कि सौ पैसे होते हैं, तो हम सौ से गुणा कर रहे हैं। अब इन सब का मौसा निकाल लो। देखो एक सौ साठ और एक सौ साठ और पाँच सौ साठ का जब तुम एच सी एफ निकालोगे, एच सी एफ निकालोगे तो सोलह तिया अड़तालीस, फोर एट जीरो, यहाँ पे आ गया, कितना आ गया, एटी आ गया, है ना। अब 80 का 160 में डिवीजन कर दो तो एटी टू ज़ार वन सिक्स जीरो, तो ये कट गया, यानी कि one six zero and five six zero का जो मसा आया वो तो 80 आ गया, है ना। अब क्या करना है हमें, अब 80 को 400 से भाग देना, मसा निकालना तो सिखाया ना मैंने तुम्हें, दो तरीका बताया है। पहला तरीका तो गुणनखंड विधि, दूसरा तरीका मैंने भाग विधि तुम्हें बताया है, तो मुझे लगता है कि तुम्हें याद होगा ये तरीका। तो ये कौन सा विधि हम कर रहे हैं, भाग विधि से कर रहे हैं, गुणनखंड विधि से भी निकाल सकते हो। अच्छा, तुम मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताओ नीचे कि किसको किसको गुणनखंड विधि आता है, मैं जानना चाहता हूँ कि किन बच्चों को गुणनखंड विधि आता है। तो अब देखो अस्सी का चार सौ में भाग देंगे, भाई साहब बहुत आसान सी चीज है, आठ पच्चीस चालीस, चार सौ हो गया, ये तो कट ही गया ना, तो हमारा मौसा क्या आ गया अस्सी, यानी कि अस्सी पैसे अधिकतम मूल्य हो सकता है। बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, निम्न में से नहीं, ये तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं करा रहा हूं ना, चलो ये मार्क कर रखे हैं मैंने। चलो अड़तालीस, इसमें छोटी सी ट्रिक बताऊंगा, देखना क्या है कि दस संख्याओं का औसत क्या रहा है, बारह है, दस संख्या है, औसत बारह है। यदि प्रत्येक में से पांच घटा दिया जाए तो नया औसत क्या होगा? तो हमें नया औसत वगैरह कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। देखो सब में से पांच घटा रहा है, दस संख्या है, मतलब पहली में से भी एक पांच कितना घटाया, पांच घटाया, दूसरी में से भी पांच घटाया, तीसरी में से, इस तरह से करते करते सब में से पांच रिड्यूस कर दे रहा है, माइनस कर दे रहा है। तो हो क्या रहा है, औसत जो बारह था उसमें से भी पांच घट जाएगा। बस यही छोटी सी ट्रिक है। तो बारह माइनस पांच बराबर सात हमारा नया आंसर हो जाएगा, नया औसत हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था ना, चलो कुछ दिमाग लगाने की जरूरत थी ही नहीं इसमें। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 54, किसी वस्तु के क्रय मूल्य एवं विक्रय मूल्य का अनुपात पांच संबंधित छह है तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। भाई साहब कह रहा है कि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात कह रहा है, यानी इंग्लिश वाले बच्चे ध्यान दो, सीपी और एसपी कह रहा है। कह रहा है कि सीपी अगर पांच है तो एसपी छह है, पांच संबंधित छह का यही मतलब हुआ कि सीपी छह है तो एसपी क्या है, सीपी पांच है तो एसपी छह होगा। अब कितने रुपए, देखो पांच रुपए में अगर इसने खरीदा तो बेचा कितने रुपए में, छह रुपए में। लाभ कितने का हुआ, एक रुपए का लाभ हुआ, एक रुपए का। अब एक रुपए का लाभ हुआ बेटा, एक रुपए का लाभ हुआ कितने में, तो पांच रुपए में। एक रुपए का लाभ हुआ पांच रुपए में गुने सौ परसेंट निकालने के लिए, यानी कि बीस परसेंट का हमें लाभ हुआ है, बीस परसेंट का लाभ ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 55 देखो, एक हजार रुपए यदि अट्ठारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दिए जाएं तो मासिक ब्याज कितना होगा। ध्यान रखना ये जो दर दिया हुआ है, जो रेट दिया हुआ है ना, वो वार्षिक है यानी कि एनुअल है। ये रेट क्या है बच्चों, ये एनुअल है। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है मासिक ब्याज, यानी कि मंथली इंटरेस्ट हमें कैलकुलेट करना है। क्या निकालना है, मंथली इंटरेस्ट हमको कैलकुलेट करना है। अब अपने को पता है भाई साहब कि बारह महीने होते हैं एक साल में, है कि नहीं, बारह महीने, बारह महीने होते हैं भाई साहब एक साल में, है ना। तो बेटा बारह महीने अगर एक साल में होते हैं तो अट्ठारह परसेंट वार्षिक ब्याज है, तो एक महीने का ब्याज क्या होगा, एक महीने का जो ब्याज होगा वो अट्ठारह बटे बारह होगा। बारह से हम लोग भाग दे दे रहे हैं, एक महीने का ब्याज हो गया। अब एक हज़ार रुपये पर एक महीने का ब्याज इतना बन रहा है, यानी कि थ्री बाई टू, ये छः त्रिक अठारह, छः दूनी बारह, यानी कि थ्री बाई टू परसेंट एक महीने पे ब्याज बन रहा है। कितना बनेगा भाई, एक हज़ार रुपये पे हमें थ्री बाई टू परसेंट निकालना है, तो थ्री बाई टू इंटू सौ, थ्री बाई टू बाई हंड्रेड ना, ठीक है, तो थ्री बाई टू परसेंट, तो three by two by hundred, by hundred कर देंगे हम, सिंपल सी बात है। तो डबल जीरो से डबल जीरो ये कैंसिल हो गया और बचा क्या, ये पंद्रह रुपए, यानी कि पंद्रह रुपए हमारा सही आंसर आएगा। देखो स्टेप नंबर वन हमने क्या किया, सबसे पहले इसको इसको क्या किया, मासिक ब्याज में तब्दील कर दिया, कन्वर्ट कर दिया मासिक ब्याज में। उसके बाद हमें परसेंटेज निकालना था, सिर्फ कर लिया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, और फिफ्टी सेवन्थ भी इंपॉर्टेंट है वैसे, फिफ्टी सेवन्थ भी मैं कराई दूंगा, फिफ्टी सिक्स पहले करते हैं, चलो फिफ्टी सिक्स करते हैं। यदि वर्ग की हर एक भुजा दुगुनी कर दी जाए तो इसका परिमाप कितना गुना हो जाएगा। देखो सपोज करो ये एक वर्ग है, स्क्वायर है, कह रहा है कि इसकी भुजा एक भुजा एक साइड दो गुनी अगर कर दी जाए तो इसका परिमाप कितना गुना होगा, तो आंसर होगा दो गुना। लेकिन जरा समझो ऐसे क्वेश्चन को करना क्या होगा, करना कैसे होगा। मान लो ये दो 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 है, है ना, हर एक साइड, क्योंकि वर्ग है तो सभी साइड इसकी बराबर है। कह रहा है कि इसको दुगुना कर दिया जाए, बढ़ा दिया जाए, तो दो की जगह ये दो गुणे दो ये चार हो जाएगा, चार ये भी हो जाएगा, चार ये भी हो जाएगा, चार ये भी हो जाएगा। पहले सारे दो दो थे, अभी सारे कितने हो गए, अभी सारे हो गए, सभी हो गए चार चार हो गए, है कि नहीं, अभी सब चार चार हो गए। तो पहले जब दो थे समझना, पहले जब दो थे तो परिमाप बच्चे कितना हो रहा था? जब दो थे तो हम सभी जानते हैं कि परिमाप बराबर, गुरुजी ये तो बहुत आसान सी बात है, परिमाप बराबर होता है चार गुणे साइड यानी कि चार गुणे भुजा। तो पहले दो दो थे, मतलब सभी साइड दो थे, तो चार गुणे भुजा दो हो गया यानी कि आठ। पहले का परिमाप आठ था। अब नया वाला क्या है? नया वाला, नया वाला कौन सा वाला? नया वाला। तो नया वाला परिमाप क्या होगा? नया वाला अभी भुजाएं कितनी होंगी? चार चार हो गई सभी, तो चार गुणे चार हो जाएगा, तो नया वाला सोलह हो जाएगा, है ना। पहले आठ था, अभी सोलह हो गया, तो क्या बढ़ा ये? बिल्कुल बढ़ा। कितना गुना? दो गुना, तो हमारा आंसर होगा दो गुना। आगे चलते हैं फिफ्टी सेवन्थ में। आठ सेंटीमीटर भुजा वाले घनाकार ठोस से दो सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घनाकार ठोस बनाए जा सकते हैं? तो देखो एक घनाकार ठोस है ऐसा, मतलब बड़ा सा, आठ सेंटीमीटर जिसकी भुजा है। आठ सेंटीमीटर भुजा कहने का मतलब कि लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब के सब आठ है। क्या है? लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सभी आठ है। तो आठ सेंटीमीटर भुजा वाले में से दो दो सेंटीमीटर भुजा वाले, मतलब छोटे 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 क्यूब्स ना, एकदम छोटे छोटे इतने इतने क्यूब्स काट करके इसमें से निकालना है, या ऐसे कह सकते हो कि छोटे छोटे क्यूब से मिला करके बड़ा क्यूब बनाना है, तो कितने बनेंगे, या ऐसे कह सकते हो कि बड़े क्यूब में से छोटे छोटे क्यूब काटने हैं, बात एक ही है। आठ सेंटीमीटर भुजा वाले घनाकार ठोस में से दो सेंटीमीटर वाले कितने घनाकार ठोस बनाए जा सकते हैं? तो हमें क्या करना है, सिंपली क्या करना है, आठ गुणे आठ गुणे आठ करना है जो बड़ा वाला था, और नीचे दो गुणे दो गुणे दो करना है। तीन बार देखो मल्टीप्लिकेशन करना है क्योंकि क्यूब है, हम लोग ये निकाल के आना है, समझना है। ये हम लोग वॉल्यूम निकाल रहे हैं, क्या निकाल रहे हैं बच्चे? ये हम लोग वॉल्यूम निकाल रहे हैं यानी कि आयतन निकाल रहे हैं। क्या निकाल रहे हैं? आयतन। और नीचे वाले का भी आयतन निकाल रहे हैं। तो सिंपल से ये काट दो ना, दो चौके आठ, दो चौके आठ, दो चौके आठ, तो ये ऊपर four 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 and four हुआ, तो four into four into four, this comes out to be sixty four, है ना। तो सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर अपना राइट आंसर होगा। सिक्सटी फोर क्या? सिक्सटी फोर, ठीक है, ये आ जाएगा सिक्सटी फोर और सिक्सटी फोर अपना राइट आंसर है। चलो, तो इस तरह से हमने कुल मिलाकर के कुछ मैथ से अच्छे क्वेश्चन किए और कुछ मेंटल एबिलिटी के अच्छे क्वेश्चंस किए। याद रखना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर आप चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आप रेगुलर विजिटर हो तो मुझे इतना उम्मीद तो है कि आपने सब्सक्राइब किया होगा। ये drone school का ऐप है, डाउनलोड कर लेना, पीडीएफ वगैरह सब इसमें मिल जाएगी, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। पीडीएफ वगैरह सब इसमें मिल जाएगी। फाइव स्टार की रेटिंग देना मत भूलना, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके एक बार बेल आइकन दबा दो ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। नवोदय विद्यालय से संबंधित हम इस पर वीडियो बनाते रहते हैं चैनल पर, तो आप जुड़े रहना, रेगुलर चैनल को विजिट किया करो, पढ़ाई जैसी चीज़ें होती हैं इस पर, है ना। चलो बाय बाय।